दोस्तों मौहमर शमी को इस तरीके से आउट करता हुआ देखकर रोहिच शर्मा काफी ज़्यादा गुसा हो गए क्योंकि उन्होंने 98 रन पर नॉन स्ट्राइकर एंड पर खड़े दासुन सनाका को मैंकेड करके आउट कर दिया था जैसे कि रविच चंदरन अश्विन अक्सर किया करते थे लेकिन रोहिच शर्मा ने तुरंदी शमी को अपना डिसीजन वापिस लेने के लिए कहा क्योंकि उन्होंने एंपाइर से आउट की अपिल कर दी थी रोहिच शर्मा कैप्टन है इसलिए वो डिसीजन ये ले सकते थे और उन्होंने दासुन सनाका को इस तरीके से आउट करना सही नहीं समझा दोस्तों क्या रोहिच शर्मा ने सही किया आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा